आज डिसकस करेंगे construction details of drilling machine के बारे में drilling machine के कौन-कौन से parts होते हैं और वो क्या-क्या काम करते हैं तो drilling machine क्या होती है पहले हम समझ लेते हैं जो drilling machine होती है वो hole produce करने के काम आती है किसी भी workpiece के अंदर तो इसके parts को हम समझते हैं सबसे पहले नीचे होता है base ये जो base है ये cast iron का हमारा बना होता है क्योंकि इसकी high compressive strength होती है और good wear resistance होता है तो इसलिए इसको cast iron का बनाया जाता है ताकि ये पूरी assembly को support कर सके और उसकी जो vibrations हैं उनको absorb कर सके इस base के उपर हमारा होता है pillar ये pillar इस base के उपर middle में होता है और ये pillar हमारा support करता है motor और spindle के head को देखते हैं वो कैसे है इसके बीच में यहाँ पे होती है swivel table ये swivel table है ये हमारी table up और down जा सकती है इस pillar के उपर ये इसको lock करने के लिए है टाइट एक जगा और ये इसके चारो तरफ घूम भी सकती है तो हम इस swivel table को किसी भी एंगल पे rotational angle पे या कि ऊपर नीचे हम इसको कहीं भी set कर सकते हैं जो हमारी requirement होगी उसके according जो ये pillar है इसके जो top side है इसके एक तरफ तो होता है हमारे पास motor यहाँ पे motor होती है जिसके अंदर shaft होती है और वो connect होती है stepped pulley से stepped pulley क्या होती है जिसकी अंदर pulley के step बने होते है ताकि हम जो rotational motion है उसको increase या decrease कर सके तो ये stepped pulley इस shaft से motor की shaft से connect होती है इसके दूसरी तरफ होता है spindle arrangement इसके बीच में यहाँ पे इस head के अंदर spindle होता है इस spindle के उपर भी stepped pulley connect होती है ये हमारी reverse direction में होती है opposite direction में जैसे ये अगर सीधी है तो ये उल्टी होगी ये दोनों जो stepped pulley है ये velocity ratio को लेने के काम आती है motion को change करने के काम आती है जो coding to requirement होता है और इस spindle के नीचे connect होता है चक क्या होता है जो हमारे revolving cutter को hold करता है उसको अच्छी तरह से tight करके पकड़ के रखता है तो इसको हम बोलते है चक और इस चक के अंदर होता है drill bit ये जो drill bit है ये हमारे revolving cutter होता है जो hole create करने के काम आता है इस swivel table के अंदर यहाँ पर T slot बने होते हैं इनके उपर हम कोई भी वाइस machine वाइस इसके उपर हम fit कर सकते हैं जैसा हमने पिछली machines में पड़ा था जो हमारी milling machine थी तो यहाँ पर इस table के उपर हम इसके उपर machine wise को fit कर सकते हैं तो इसलिए slot बने होते हैं इन दोनो stepped pulley के बीच में हमारी एक belt लगी होती है ये होता है हमारा hand wheel जिसकी rotation की help से हम इस spindle को उपर और नीचे कर सकते हैं और इन दोनों के बीच में जो belt होती है वो होती है V belt यहाँ पर हम V belt यूज करते हैं जो इसके अंदर cut होते हैं वो V shape के अंदर होते हैं इसलिए इसको V belt बोलते हैं और जो V belt है वो flat belt से efficient होती है motion transfer करने में जिसे इन दोनों pulleys के बीच में slip नहीं होती तो slippage नहीं होगी तो यह असानी से work कर सकेगी और अच्छी grip बनेगी दोनो stepped pulleys के अंदर तो यह थे हमारे main parts थे जो drilling machine के अब इनके हम motion को देख लेते हैं कि किस किस तरह से कौन सा part work करता है जो हमारा swivel table है वो उपर और नीचे की तरफ move कर सकता है और चारों तरफ यह move कर सकता है तो इसको हम इसकी handle की help से lock कर लेते हैं तो यह तो है swivel table उपर नीचे और यह rotational motion किसी भी तरफ जा सकता है तो हम इसको tight कर सकते हैं किसी भी position पर जब हम switch को on करते हैं तो हमारी जो motor है उसकी shaft rotate करना start कर देती है इस shaft से connect है हमारी यह stabbed pulleys यह stabbed pulley इस stabbed pulley से connect है with the help of V-belt तो जब यह rotate करेगी तो हमारी यह pulley भी rotate करेगी और जो यह stabbed pulley है यह हमारी connect है spindle से spindle हमारा connect है chuck से और drill bit से तो यह भी revolve करना rotate करना start कर देंगे जैसे यह revolve करेंगे तो यह cutter हमारा working action में आ जाएगा और work करना यह start कर देगा इस hand wheel की help से हम इसको नीचे और ऊपर की तरफ कर सकते हैं जो हमारा cutter है तो यह है इसके जो motion है अब इसका internal mechanism देखते हैं कि यह जो जब हम hand wheel को rotate करते हैं तो यह उपर और नीचे किस तरह से जाता है ड्राविंग mechanism के अंदर हमारे पास होता है rack चक रैक से connect होता है और drill bit हमारी चक में connect होती है इस rack के साथ हमारा connect होता है pinion pinion के ऊपर teeth कटे होते हैं rack के ऊपर भी teeth कटे होते हैं यह दोनों teeth आपस के अंदर mesh करते हैं इस pinion के ऊपर हमारा hand wheel लगा होता है जो हम hand से ऊपर या नीचे जो उसको rotate करते हैं इस rack को ऊपर या नीचे करने के help करता है तो देखते हैं कैसे काम करता है जब हमारा hand wheel rotate करता है तो यह हमारा जो rack है वो ऊपर और नीचे की तरफ move करता है तो इस तरह से जो driving mechanism head railing machine का वो काम करता है तो thank you यह वीडियो देखने के लिए और ज्यादा updated वीडियो के लिए आप मेरे चैनल learn and grow पे मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं Thank you